ओके, तो अब बनाते हैं हमारा एट्थ चैप्टर और सेवेंथ हमने देख लिया क्लीनिंग डेटा का। नेक्स्ट वाला देखते हैं, ये हमारा रॉन्ग फॉर्मेट वाला, ठीक है। तो मैं यहाँ लिखता हूँ एट अंडर स्कोर पांडास और इसको लिखता हूँ cleaning wrong format, W R O N G F O R M A T dot py, ठीक है। इसको हटा देते हैं और ये वाला लास्ट वाला भी डिलीट कर देते हैं। देखो मैंने जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया कि अगर कोई भी डेटा गलत फॉर्मेट में है, जैसे डेट है, डेट गलत फॉर्मेट में है, तो आप प्रॉपर एनालाइज नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखता हूँ कि data in a wrong format, ठीक है। तो सबसे सही तरीका है इसको फिक्स करने का, या तो रिमूव कर दो या फिर कन्वर्ट कर दो, ठीक है। तो मैं यहाँ लिखता हूँ to fix this problem there are two ways, ठीक है। स्पेलिंग uh, यार कंसिडर कर लेना, ठीक है, टू वेज, ओके। या तो पहला रिमूविंग द रोज, या तो रोज को हटा दो, या फिर और कन्वर्ट ऑल द सेल्स, ठीक है, इन द सेम फॉर्मेट। ये चीज़ का खास ख्याल रखो जो मैंने बोला। जैसे डेट, डेट का डेटा टाइप डेट हुआ, अगर उसका एक दो तीन चार फॉर्मेट ख़राब है और वो एक इंटीजर में है, तो आप क्या करो, पूरा का पूरा डेट को उठा के इंटीजर कर दो। आप ये भी कर सकते हो। आपको डेटा से मतलब है, डेट से क्या मतलब, फॉर्मेट से क्या मतलब, आउटपुट सही आना चाहिए बस, ठीक है। तो इसका बढ़िया पहले एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे कि पहले अपन क्या करते हैं कि कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने जो लास्ट टाइम हमने देखा, मैं लास्ट वाला एग्जांपल उठाता हूँ, क्लीनिंग डेटा वाला, ठीक है। और सबसे पहले ये वाला देखते हैं, ये वाला मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पर एज इट इज़ पेस्ट करता हूँ। अब इसको हटाता हूँ, चलो इसको सेव करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं। पहले अपन देखते हैं डेटा को। आज मेरा नहीं, ये बहुत स्लो काम कर रहा है आज, कुछ तो गड़बड़ है, बट ठीक है बाद में देखते हैं। हम्म, हो जाओ हो जाओ जल्दी जल्दी जल्दी, एग्जीक्यूट। ओके, थोड़ा सा टाइम ले रहा है ये।
थोड़ा नहीं, बहुत टाइम ले रहा है ये। प्रिंट, ओके, ये आ गया। ओके, देखो आप इसमें हम डेट को देखते हैं। देखो ये देखो एक डेट दिख रही है आपको, ये गलत फॉर्मेट में है ना। इसको एक बार एक्सप्लोरर में खोलते हैं, राइट क्लिक फाइल एक्सप्लोरर, और ये डर्टी डेटा को मैं ओपन करता हूँ, थोड़ा सा जूम करता हूँ इसको। और ये जो डेट वाला है देखो आप इसमें, ये देखो एक डेट का गलत फॉर्मेट है ना, डेट का फॉर्मेट तो ऐसा होना चाहिए, गलत फॉर्मेट है, एम्प्टी सेल भी है, ठीक है। तो इस पर थोड़ी सी वर्किंग करते हैं कि ये कैसे करना है आपको। ओके, मैं इसको डिलीट करता हूँ, डोंट, इसको भी हटाता हूँ और इसको हटाता हूँ, नीचे आ जाता हूँ। ओके, तो यहाँ पर लिखता हूँ मैं एक कमेंट कि now let's try to convert all the cells in the date column. यार स्पेलिंग का ना बहुत दिक्कत होती है मेरे को कभी कभी। ऑल द डेट को क्या लिखने वाला था मैं, column, C O L U M N, ठीक है, इनटू डेट्स, ठीक है। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ता है, इसके लिए एक मेथड होती है जिसको हम कहते हैं टू डेट टाइम, ऐसे इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ वाया। अब यहाँ पे आ जाऊँ नीचे और इसको तो मुझको बिल्कुल करना है, बिल्कुल सेम कॉपी पेस्ट। हम्म, मैं आ जाता हूँ नीचे और इसको प्रॉपर सेट करते हैं। मुझको मज़ा नहीं आता अगर अनसेट रहता है तो। हम्म, सबसे पहले तो आपको समझना पड़ेगा कि आपको किस कॉलम को करना है, कौन सा कॉलम है ये डेट वाला, इसका नाम क्या है, नाम क्या है, नाम क्या है, कॉलम का नाम डेट नाम है, कैपिटल डी है ना, D A T E, okay. तो मैं यहाँ करूँगा शरद। अब यहाँ कॉलम नेम लेना है मुझको, तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ डेट। सही कॉलम हो गया, सही नाम लिखा है अपन ने। अब यहाँ करो इज इक्वल टू Sharad, ठीक है, या नहीं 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 शरद नहीं, यहाँ पे आप करो पांडास को इम्पो लेना है ना, तो हमको लेना है पीडी डॉट, यहाँ पे आप लो टू, देन फिर डेट टाइम, ये देखो आ गया, ठीक है। इसके अंदर मैं क्या करूँगा, जो शरद की जो डेट है ना, मतलब शरद का जो डेट है सिंगल पे लो और यहाँ लिखो डेट। इसको हमको चेंज करना है किस पे, डेट टाइम वाले फॉर्मेट में, और उसको हम चेंज करवा दे रहे हैं वापस उसी कॉलम पे। हम इसी कॉलम को उठा के इसी कॉलम पे वापस सेव करा रहे हैं, मतलब ओवरराइट कर रहे हैं, नहीं तो हमको एक नया वेरिएबल बनाना पड़ता, तो मैं उसी पे ओवरराइट कर रहा हूँ, ठीक है, क्लियर। मैंने डेट टाइम फॉर्मेट में उसको लोड किया है। अब यहाँ पे मैं आ जाता हूँ नीचे। अब यहाँ पे सिंपल देखो मैं प्रिंट करता हूँ इसको। आज हैंग हो रहा है मेरा system, P R I N T, print Sharad dot to string, है ना। टू स्ट्रिंग फंक्शन का यूज़ करेंगे अपन, और इसको फंक्शनाइज कर देता हूँ, नहीं तो फिर ये एरर आएगा। अब मैं इसको रीड करता हूँ, रीड करूँगा तो एक चीज़ देखो आप, अपन ने जब इसमें लिया था ना, तो आई थिंक 22 नंबर था ना, देखो ये जो नान था यहाँ पे, ये तो एज इट इज़ है अभी, ठीक है। अब यहाँ पे रॉन्ग format देखो 26 पे था ना रॉन्ग format, मतलब 221226 इस format में है ये। आपको 26 याद रखना है और 22, ये दो रो याद रखना, ठीक है। अब देखो एग्जीक्यूट करते हैं इसको, ठीक, ये देखो सही format में आ जाएगा। ये तो आपका एज इट इज़ ही रहेगा, ये एक्चुअल में नॉट अ नंबर या नॉट अ डेट ऐसा हो जाएगा ये, ठीक है। तो मैं एग्जीक्यूट करता हूँ इसको, ट्वेंटी सिक्स, देखो 26 पे देखो 2020 ये सही डेट के format में आ गया जैसे कि बाकी सब है। और लास्ट वाले में 26 कैसा था, ये देखो ऐसा था, ठीक है, क्लियर। अब आते हैं 22 में, तो 22 ये वाला कैसा था, इसने नान यहाँ पे शो किया था, यहाँ पे देखो क्या हुआ है, ये NAT हो गया है। तो इसका आपको ध्यान नहीं देना है। ये बेसिकली NAT का क्या मतलब होता है, नान मतलब होता है नॉट अ नंबर, और NAT का मतलब होता है नॉट अ टाइम। हमने डेट टाइम लिया ना, तो उसे वही दिखा रहा है कि ये एम्प्टी है भाई, यहाँ पे कुछ नहीं है, तो ये टाइम नहीं है, हम इसको चेंज कैसे करें, तो इसने यहाँ लिख दिया कि नॉट अ टाइम। क्लियर। मैं इसको छोटा कर देता हूँ वापस, ओके। ये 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 सिंपल सा जो तरीका है मैंने आपको बताया अभी, ठीक है। अब इसमें आप अगर रिमूव करना चाहते हो तो आप क्या करोगे, ड्रॉपना मेथड का यूज़ करोगे, है ना। नल वैल्यू वाली चीज़ों को आप यूज़ करोगे तो ड्रॉपना मेथड का यूज़ करोगे, तो वो कैसे करोगे, सेम आप डेट का ऑप्शंस दोगे, ठीक है। लेकिन जहां पर डेट का प्रॉब्लम है, नल वैल्यू की प्रॉब्लम नहीं है, जहां पर डेट अलग फॉर्मेट में है तो वैसे करना पड़ेगा आपको। तो ये इस तरह से नहीं होगा जैसे आपने पिछले बार किया, क्योंकि वो नल वैल्यू थी। अब वहाँ पे, यहाँ पर तो डेट ही कुछ दूसरी है। इसको आप क्या करो, मैं लेता हूँ हैशटैग, यहाँ लिखता हूँ कि आ, यहाँ पर एक मिनट, मेरा ना सिस्टम एक्चुअल में बहुत गर्म हो गया है, मैंने एसी ऑन नहीं किया था। ओके, um, मैं यहाँ हाँ कमेंट लिखने वाला था, यहाँ लिखने वाला था मैं here here now we will remove the rows, ठीक है, with a null value V A L U E in the, किसमें, डेट वाले कॉलम में, C O L U M N, specially केवल डेट वाले कॉलम में जो नल वैल्यू है हम उसको हटाएंगे। तो मैंने आपको बताया था कि आपको क्या करना है, डेट पे देना है, डेट पे करना है, है ना। लेकिन आपको एक चीज़ और बताता हूँ, नीचे आ जाओ और क्या करो, एज इट इज़, मतलब जो हमने लास्ट टाइम लिया था एज इट इज़, पहले तो मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, हमने रीड करवाने के बाद में आपको यहाँ करना है Sharad, किस कॉलम पे करना है, आपको करना है डेट पे, ठीक है, डी ए टी। हाँ, ये क्वेश्चन आएगा कि यार कई बार अपन ले रहे हैं सिंगल इन्वर्टेड कॉमा, कई बार ले रहे हैं डबल इन्वर्टेड कॉमा। हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं यार, आप डबल ले लो सिंगल ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था आपको, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों की वर्किंग बिल्कुल सेम होगी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आप जैसा लेना चाहो, जिसमें आप खुशी हो <laughs> वैसा आप कर लो। अब मैं यहाँ लेता हूँ P D, P D for pandas, ठीक है। अब फिर यहाँ पे करूँगा टू डेट टाइम, ठीक है, और इसके अंदर क्या करूँ, फिर मैं डेट को पास करूँगा, तो मैं यहाँ लिख दिया Sharad, इसके अंदर मैंने यहाँ सिंगल पे दे दिया डेट, ताकि ये मेरा पूरा का पूरा कन्वर्ट हो जाए, ओके। और अब मैं यहाँ से रिमूव करूँगा, पहले मैंने डायरेक्टली प्रिंट किया, अब मैं रिमूव करता हूँ, क्या करूँ, Sharad, ठीक है, डॉट ड्रॉप ना, ठीक है, ड्रॉप ना। अब इसके अंदर आप यहाँ पे पास करोगे डेट को, लेकिन डेट को कैसे पास करोगे, सबसेट के थ्रू। आप देखो यहाँ पे लिखोगे आप subset is equal to, ठीक है, मैं सब समझाता हूँ क्यों लिखा। यहाँ पर आप पास करो डेट, क्लियर। अब आपको क्या करना है, इन प्लेस को ट्रू कर दो, इन प्लेस ट्रू, ठीक। और प्रिंट, कोई नया वेरिएबल तो हमने बनाया नहीं है, है ना, हमने शरद पे ही किया है, तो बस Sharad dot to string, to string को तो हमेशा आपको करना है, ये मैंने आपको बताया, फंक्शनाइज कर देना है यार, भूलना नहीं। मैं जो गलती किया ना वो गलती आप मत करना, ठीक है। तो ये क्या काम करेगा मालूम आपका, ये जो ड्रॉपना मेथड अभी हमने लगाया है, ठीक है, ये क्या काम करेगा, ये बेसिकली या तो उसको रिमूव कर देगा एम्प्टी सेल को, या फिर एडजस्ट कर देगा, ठीक है। देखो here now we will remove the rows with null values in date and time column, ठीक है। तो आम, एक बढ़िया सा लेते हैं फिर से। अब देखते हैं कि नल वैल्यू किस में थी। ऊपर वाले में अगर अपन चेक करें तो ये 22 में थी, तो 22 एक बार चेक करते हैं नए वाले में, ये आउटपुट आया है नीचे, यस, इसमें देखते हैं 22 वाली रोज़ है क्या, देखो नहीं है, 21 के बाद 23 आ गया। मतलब क्या हुआ, डेट के अकॉर्डिंगली इसने उस रिमूव कर दिया उसको। पिछले वाले में तो था 22, देखो 22 जिसमें नॉट अ नंबर दिया था, नॉट अ टाइम दिया था अपन ने, नेट मतलब यहाँ एम्प्टी था, इसने रिमूव कर दिया, ठीक है। तो एक में हमने एम्प्टी सेल रिमूव किया अलग तरीके से, हमने ड्रॉपना मेथड का यूज़ किया और कॉलम के थ्रू किया, कैलोरी वाले कॉलम पे। अब इसमें हमने क्या किया, इसी डर्टी डेटा पे हमने डेट कॉलम के थ्रू ड्रॉपना का यूज़ किया, इन प्लेस को ट्रू किया, एम्प्टी डेटा को हटा दिया हमने। तो ये जो फॉर्मेट्स होते हैं, इन फॉर्मेट को बस आप प्रॉपर याद रखो, इस पे गलतियां मत करना, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया होगा तो फिर से एक बार देखना वीडियो को, और कुछ नहीं आया होगा तो मुझे कमेंट लिखना, मैं फिर और दूसरा तरीका खोजूंगा, इजी तरीका आपको खोज समझाने का, ठीक है। चलो इस रोकते हैं ट्यूटोरियल को, ओके आगे बढ़ते हैं।